हमारे श्रोतागण, मैं इस भाग में आप लोगों को वृक्षारोपण की अनिवार्यता कार्यक्रम के बारे में जानकारी देना चाहते हैं। शासन द्वारा भी एक मार्च से पाँच मार्च तक वृक्षारोपण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। जैसा कि श्री गोस्वामी श्री तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में सुंदरकांड में बताया है कि हरि प्रेरित ते ही अवसर चले मरुत उनचास, अट्टहास कर गरजा कपि बढ़ी लागी आकाश। अर्थात हनुमान जी के पूंछ में जब राक्षसों ने आग लगाई तो उस समय भगवान की प्रेरणा से उनचासों वायु चलने लगे और हनुमान जी अट्टहास करके गरजे और बढ़कर आकाश में जा लगे। अर्थात उस समय भी उनचास प्रकार की वायु का वर्णन श्री गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया है। उनचास प्रकार की वायु में ऑक्सीजन एक प्राण वायु मानी जाती है। वायुमंडल में इसकी एक निश्चित मात्रा होती है जो इक्कीस परसेंट है। यदि दूसरे गैसों का प्रतिशत बढ़ जाएगा, प्राणवायु ऑक्सीजन की मात्रा इक्कीस परसेंट से कम होने लगेगी तो मानव जीवन के लिए एक बड़ा संकट होगा। इसके बाद शेष वायु जो अड़तालीस हैं, उनमें से कुछ मानव के लिए प्राणघातक गैसें हैं, जैसे कि carbon monoxide, carbon dioxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, ethane, methane, xylyl bromide दुनिया की सबसे जहरीली गैस है। इसके अलावा फास्जीन गैस, कार्बन मोनोऑक्साइड ये सबसे प्राणघातक गैस मानी जाती है। इनका संतुलन पेड़ पौधों की कमी एवं वृक्षारोपण के अभाव में ऑक्सीजन की मात्रा कम और इन जहरीली गैसों की मात्रा प्रकृति में बढ़ रही है। इससे आगे आने वाला समय कितना खतरनाक होगा, इसे कुछ नहीं कहा जा सकता है। यदि समय रहते वृक्षारोपण पर ध्यान नहीं दिया गया तो बहुत बड़ी नुकसान होगी। इसी बात को ध्यान में रखते हुए रीवा जिले के हनमना विकास खंड अंतर्गत पदस्थ वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी श्री आर डी मिश्रा जी अपने अधीनस्थ सभी ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारियों, एटीएम, बीटीएम के माध्यम से सभी प्रगतिशील कृषकों के यहाँ शासन द्वारा चलाए जा रहे अभियान एक मार्च से पाँच मार्च के बीच ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण कार्यक्रम को सफल बनाने का आह्वान किया है। इसी प्रकार यदि प्रदेश के अन्य अधिकारी भी अपने अपने विकास खंडों में वृक्षारोपण अभियान में सहयोग करेंगे तो अवश्य ही ऑक्सीजन का संतुलन प्रकृति में सही होगा और आगे आने वाला मानव जाति के लिए खुशहाली भरा जीवन रहेगा। वायु प्रदूषण होने के कारण आज औद्योगिकरण के कारण निम्नलिखित कारण महत्वपूर्ण हैं, जिन्हें हम बताने का प्रयास कर रहे हैं। वृक्षों की कमी, आजकल जंगलों में अंधाधुंध वृक्षों की कटाई की जा रही है, वृक्षारोपण लोग नहीं कर रहे हैं, इसलिए वायुमंडल में ऑक्सीजन की कमी निरंतर हो रही है। दूसरा है औद्योगिकरण। आज बढ़ती जनसंख्या में विभिन्न प्रकार के उद्योगों की स्थापना हो रही है, जैसे चूड़ी बनाने के कारखाने, इनमें भारी मात्रा में सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है। कई प्रकार के कोयले की खदानों की खोज की जा रही है, जनसंख्या में वृद्धि हो रही है और लोगों में प्रकृति में पाए जाने वाले वायु प्रदूषण के बारे में शिक्षा की कुछ कमी, धातु निष्कर्षण, देश में बढ़ते रेलों की संख्या जिसमें भारी मात्रा में कोयला का उपयोग हो रहा है, फैक्ट्रियों में शवदाह किया जाने लगा है, जिससे वायुमंडल में कई प्रकार की हानिकारक गैसों की मात्रा बढ़ रही है। रासायनिक उर्वरक और पेस्टिसाइड का प्रयोग भी ज़्यादा हो रहा है। सात हज़ार से अधिक पेस्टिसाइड कंपनियों से बनाए जा रहे हैं और लगातार नई नई कंपनियाँ पेस्टिसाइड की खुल रही हैं। ये पेस्टिसाइड किसान खेतों में डाल डाल करके अपनी यहाँ तक कि जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण दोनों ही बिगड़ते जा रहे हैं। समुद्री खनिज और उल्कापात जैविक पदार्थों के सड़न के द्वारा भी कई प्रकार की कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड गैसें निकल रही हैं। इस प्रकार लगातार ऑक्सीजन के उत्पादन में कमी और जो अन्य हानिकारक गैसें हैं, उनका लगातार विकास हो रहा है। बढ़ते वाहन, आज घर घर में मोटरसाइकिल, कार, ट्रैक्टर आ रहे हैं और उनसे भारी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है।
इस प्रकार बहुत से साधन तैयार हो गए हैं जो जहरीली और हानिकारक गैसों को बढ़ावा दे रहे हैं। ऑक्सीजन की वृद्धि करने वाले कारकों पर लोग कम ध्यान दे रहे हैं। पौधों और वृक्षों की कमी हो रही है। इससे कई प्रकार की हानियाँ हो रही हैं। सबसे ज़्यादा हानि है श्वसन रोग, जिसे रिस्पिरेटरी सिस्टम भी कहते हैं। श्वसन में जब ये हानिकारक गैसें जाती हैं तो हमारे सांस नली और फेफड़ों में भारी नुकसान पहुंचाती हैं। फेफड़ों के रोग से कैंसर, रेड ब्लड सेल का डैमेज होना कई मुख्य कारण बन रहे हैं। इसलिए मानव जीवन सुरक्षित नहीं होगा यदि ऑक्सीजन की मात्रा को संतुलन बनाना है तो ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण फैलाना होगा, जिससे आगे आने वाली पीढ़ी सुखपूर्वक अपना समय व्यतीत कर सके। नहीं तो हॉस्पिटलों में लगातार भर्ती रहेंगे, इनकी दवाइयों की मात्रा बढ़ती जाएगी। अब हम ज़्यादा जानकारी अगले भाग में दे पाएँगे, क्योंकि ये वीडियो बड़ी होगी और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।